जूट से सच से जिससे भी यारी रखें आप तो अपनी तक्रीर जारी रखें बात मन की करें या वतन की करें जूट बोलें तो आवाज भारी रखें राहत इन दौरी तुझको कितनों का लहू चाहिए ऐ अर्ज वतन कितनी आहूं से तेरा कलेजा धंडा होगा फैस आप देख रहें न्यूस चक्र मैं अभिसार शर्मा और जामिया मिलिया इसलामिया और अलिगर्ड मुस्लिम इनिवरस्टी में जो हिंसा हुई जो राजकता की तस्वीरे हमने देखी आपको कुछ सवाल खुछ से पूछना पड़ेगा सवाल नमबर दो जो आपको पूछना पड़ेगा कि जो हिंसा की तस्वीरे आ रही है इस हिंसा के पीछे कौन है कौन दागदार कर रहा है इन प्रदर्शन को कौन आखिर इस प्रदर्शन के पीछे जो लोग शांतिपूर्ण तरीके से आगे बढ़ रहे हैं उन्हें बदनाम कर रहा है ये तमाम सवाल आपको खुछ से पूछने पड़ेंगे मगर सबसे पहले हिंसा को लेकर फर्ख और खुले आम फर्ख वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी डुमका में थे जहारखंड में जिहां चुनावी राली कर रहे थे क्योंकि जहारखंड में चुनाव होने है जामिया जल रहा है अलिगर्ण मुसलिम युनिवर्स्टिय में आराजकता है असम नौर्थीस्ट में आराजकता है मगर प्रदान मंत्री जहारखंड में चुनावी राली कर रहे है सबसे पहले प्रधान मंत्री ने ये कहा कि तुम कपड़ों से पहचान लोगे की आखिर हिंसा कौन कर रहा है सुएं प्रधान मंत्रियां क्या कह रहे है यानिकि मोदी जी का ये कहना है कि जो लोग एक खास किसम के कपड़े पहन रहे हैं वही लोग हिंसा कर रहे है आप और हम सब जानते हैं कि प्रधान मंत्री किसकी और इशारा कर रहे है प्रधान मंत्री अगर वाकई आप हिंसा की कड़े शब्दों में बगैर लाग लपेट के आलोचना कर रहे होते ना तो मैं आपकी तारीफ करता मगर कुछी सेकंड्स बाद प्रधान मंत्री ने ये बात कही वो असम और नौर्थीस की तारीफ करने लगे क्यों? क्योंकि आसम और नौर्थीस में इनकी सरकारे है वहां की जनता के बारे में अनाप्शन आप नहीं बोल सकते सुनिये क्या कह रहे है मैं आसम के नौर्थीस के भाईयों बेहनों का सर जुका करके अबिनन्दन करता हूं कोड़ों ने हिंसा करने के इरादे वालों को अलग कर दिया शांतिपूर तरीके से अपनी बात बता रहे है देश का मान समान बड़े ऐसा वहवार आसम नौर्थीस कर रहा है यानि की एक खास किसम के कपड़े पहनने वाले जो लोग हैं वो हिंसा करें तो गलत है मगर आसम और नौर्थीस जहां पर सबसे ज़्यादा हिंसा हुई जहां दो से तीन लोग मारे गए जहां उसको लेकर प्रधानमंत्री तारीफ कर रहे थे मैं मानता हूँ कि इस वक्ड़ असम में शान्ति के आलात है मगर मैं प्रधानमंत्री से पूछना चाहता हूँ कि हिंसा को लेकर ये दोहरे मापदंड क्यूं और इस तरह का बयान दे कर आखिर आप क्या संदेश देना चाह रहे हैं और मेरा सवाल उन हिंसक प्रदर्शन कारियों से दोस्तों, मैं कड़े शब्दों में इस हिंसक की आलोचना करना चाहता हूँ दो तस्वीरें आपके सामने हैं पहली तस्वीर जिसमें मुर्शीदाबाद जिले में एक ट्रेन को जला दिया गया और दूसी तस्वीर मालदा जिले के एक रेलवे स्टेशन के अंदर के हालाथ पूरी तरह से तहस नहस कर दिया गया है आज मैं उन्स हिंसक प्रदर्शनकारियों सवाल करना चाहता हूँ कि आखिर तुम किसके पक्ष में आंदोलन कर रहे हो और ये हिंसक आंदोलन करके तुम बदनाम किसे कर रहे हो क्या तुमको शर्म नहीं आती आप ये दिल्ली के तस्वीरे देखिए आखिर इन बसों को किसने आग लगाया क्योंकि पुलीस कह रही है कि गुमनाम प्रदर्शनकारी है ये गुमनाम प्रदर्शनकारी कौन है और ये गुमनाम प्रदर्शनकारी कहीं न कहीं कहीं न कहीं जामिया का दाम बदनाम कर रहे है उन तमाम लोगों को बदनाम कर रहे हैं जो की Citizenship Amendment Act जैसे असमवैधानिक कानून का विरोध कर रहे हैं असमवैधानिक Act का विरोध कर रहे हैं आपको शर्म आनी चाहिए मगर जो हकीकत जामिया अलिगर मुस्लिम युनिवरस्टी से सामने उबर कर आई न वो आपको इस रुदाली से सपष्ट हो जाएगी इस लड़की का नाम है अनुग्या सुनिए आज वो आप से क्या कह रही है कुछ नहीं बचा आप मैं क्या पढ़ो घर जाकर Constitution कुछ छोड़ा है काश देख पाते हो लोग आकर अंदर की रात भर में बच्चों को प्रोटेस्ट करने से रोकने के लिए हम सब के साथ क्या किया है बात यहाँ नहीं रुकी दोस्तों पुलीस ये कह रही है कि चूकी जामिया के अंदर से पथरा हुआ ता इसलिए हमने हमला बोला ये तस्वीर जो अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ ये उस हमले से जो कि शाम को हुआ उससे बहुत पहले की है आप देखिए पुलीस किस तरह का दमन कर रही है और किस तरह से कुछ लड़कियों ने कुछ लड़कियों ने एक लड़के को पिटते पिटते बचाए ये तस्वीर देखिए आप बात यहां नहीं रुकिये अब ये तस्वीर देखिए बच्चे जो हैं हाथ उठाकर परेड करवाया जा रहा है पुलीस किस तरह से इनको धंका रही है अब आप देखिए एंडी टीवी का ये क्लिप ये रिपोर्ट जिसमें छात्रों को हाथ उठाकर एक तरह से धकेला जा रहा है और एक पुलीस वाला जबरदस्ती कर रहा है देखिए ये विडियो है जाख प्राइब में डर और खौफ साफ तोर पर देखा जा सकता है अब जामिया के इंशात्रों की आवाज सुनिए कि किस तरह से लाइबरेरी के अंदर जहां वो शांति पूर्ण तरीके से आंदोलन कर रहे थे पुलीस ने हमला बोल दिया झाफ झाफ झाल बो भाँ झाल आति आम झाल हां झाल सबसे अजीब और अचरच भरी बात ये कि धार्मिक्स थलो तक को नहीं बक्षा गया ये सेक्योरिटी गार्ड बता रहा है कि किस तरह से एक मस्जद के अंदर पुलीस ने आक्शन किया क्या इन सवालों का किसी के पास कोई जवाब है सुनिए को अचा कहा कहा मारा आपको ये मारा है अजीब हो गरीब बात है कि पुलीस अपनी तरफ से दो थियोरी दे रही है पहली थियोरी आपके सामने स्क्रीन्स पर News 18, CNN News 18 की थियोरी जिसमें पुलीस ये साफ तोर पर कह रही है कि दरसल ये हिंसा बाहरी लोगों का काम है बाहरी लोगों का काम तो मेरा सवाल आपसी है कि अगर ये काम बाहरी लोगों का है तो जामिया के अंदर इस तरह से घुसकर आप छात्रों पर दमन क्यूं कर रहे थे और आप दूसरी थेयोरी देखिए ये हैं डियेस रंधावा ये वही शक्स हैं जो आज से कुछ दिनों पहले जब जेनियू के चात्र मैदान में थे तब पत्रकारों पर अंकुष लगा रहे थे तस्वीर लेने से एंडी टीवी को दियेगा इंटिव्यू में इन्होंने कहा कि हमने जामिय के अंदर इसलिए हमला बोला क्यूंकि छात्र अंदर से पत्राव कर रहे थे हाला कि उसी स्वर में ये भी कहते हैं कि कुछ छात्र जिन्होंने अपने चेहरे चुपाई हुए थे शात्र शब्का इस्तमाल नहीं किया उन्होंने उन्होंने कहा कि कुछ गुमनाम प्रदर्शनकारी हम यही तो सवाल कर रहे हैं जिन्होंने बसों को जलाया जो चात्री या जो वो चहरे थे वो किरदार थे जिन्होंने अपना चहरा चुपाया हुआ तो आखिर हैं कौन और पुलीस ने इन बसों को जलाने दिया ही क्यों क्या वो कंट्रोल नहीं कर सकती थी उन अराजक तत्वों को जो बसों को चला रहे थे और सारा दमन जो है आप शांतिपूर्ण शात्रों पर कर रहे थे मैं ये भी जानना चाहता हूँ पुलीस से कि अगर कुछ छुपाने को नहीं है तो आप मीडिया को अंदर घुसने से क्यों रोक रहे थे ये एक छोटी सी क्लिप है इसमें आप देखिए ना सिर्फ पुलीस रोक रही है बलकि हाथ भी मारती है पत्रकार के ओपर देखिए शाम से रात तक ये पूरा आक्शन हुआ जिसमें पुलीस ने बगएर इजाज़त लिये हमला बोल दिया जामिया के अंदर आपके सामने नजमा अक्तर जो की वीसी हैं जामिया मिले इसलामिया की वो खुद बता रही हैं कि पुलीस ने किस तरह का दमन किस तरह का त्याचार विद्यारतियों पे किया और जब जामिया की खबर आने लगी उसी वक्त अलिगर्ड मुस्लिम इनिवर्स्टी में भी हालात उगर हो गए वहाँ पर भी पथराव शुरू हो गया और कुछ तस्वीरें लगाता और उभर कराने लगी छणशन के कई तस्वीरें आ रही थी मसलन ये तस्वीर जिसमें लड़कियों को देखा जा सकता है और एक पुलीस वाला जो है वो गेट को फांदने की कोशिश कर रहा है लगातार मेरे वाटसैप पर अलिगर्ड मुसलिम उनिवरस्टी के छातरों के संदेश आते रहे वो बोलते रहे कि हम पर दमन किया जा रहा है और पुलीस हम पर ज्यादती कर रही है मगर एक सवाल हमें पूछना पड़ेगा कि क्या पुलीस ने अलिगर्ड मुसलिम उनिवरस्टी पर इसलिए हमला बोला क्योंकि अलिगर्ड मुसलिम उनिवरस्टी के छातरों ने पहले पत्राव शुरू किया कहीं ऐसा तो नहीं कि अलिगर्ड मुस्लिम इनुवर्सटी के छात्रों की तरफ से हिंसा पहले शुरूर ये सवाल भी हमें पूछना होगा क्योंकि हिंसा को लेकर हम पक्षपाती खताई नहीं हो सकते मगर जो तस्वीर में आपके सामने पेश करना चाहता हूँ कि चलिए मान लिया अलिगर्ड मुस्लिम इनुवर्सटी शात्रों ने हिंसा की थी मगर उत्तरपदेश पुलीस ये क्या कर रही है अपना घुसा बाइक्स पर क्यों निकाल रही भाई सच तो ये दोस्तों कि पुलीस की दोरी छविए जब वकील सामने होते हैं तो मिम्याने लगते हैं और आप जानते हैं कि इसी न्यूस क्लिक के मंच पर मैं पुलीस के साथ खड़ा हुआ था जब वकीलों ने उन पर हमला बोला था मैंने कई शोज किये हैं उनके पक्ष में मगर पुलीस ने अपनी हरकत से एक बार फिर शहमसार किया है क्योंकि जब वकील सामने होते हैं जो कि पुलिटिकली कनेक्टेड होते हैं तो आप उनके सामने घुटने टेक देते हैं आप अपने परिवार को सामने भेज देते हैं प्रदर्शन करने के लिए मगर दूसरी तरफ निहत्ते बेकसूर शात्रों पर आप इस तरह से हमला करते हैं ये दो तस्वीरें उसकी बांगी है पुलीस एक बार फिर कुनहगार बनकर सामने आई है जिसका प्रमाण ये है कि कल बड़ी तादाद में लोग पहुँचे आईटियो के दिल्ली पुलीस हेटक्वार्टर्स ब्रदरशन करने अपनी आवाज बुलंद करने मैंने आपसे कारकरम की शुरुआत में कहा था कि इस मुद्दे को हिंदू मुसल्मान कौन कर रहा है इसमें आग कौन लगा रहा है कारकरम की शुरुआत में मैंने आपको बता दिया कि प्रधान मंतरी ने कितनी खुबसूरती से एक खास किसम के कपड़े पहनने वाले लोगों पर हमला बोल दिया उन पर इशारा कर दिया अब आपके सामने ये दो चहरे बीजेपी निता बेजेंट पांडा और आरेसिस और बीजेपी सानसद राजसभा से राकेश सिना ये लोग क्या कह रहे हैं किस तरह की आग लगा रहे हैं आप खुद सुनिए राकेश सिना क्या बूल रहे हैं सडकों पर डाइरिक्ट आक्शन करने वाले जो आगजनी कर रहे हैं वे भूले नहीं हमने इतिहास से बहुत कुछ सीखा है नरेंदर बोदी सरकार का सिटिजन्शिप अमेंड्मेंट आक्ट को चुनौती देने वाले कौन है और उनकी मनशा क्या है हम जानते हैं समय रहते घलती सुधार लें 1946 नहीं है 2019 है यह हमें याद दिला रहे है 1946-47 में बटवारे के दौरान जो हिंसा हुई थी उसकी उस बात की धमकी दे रहा है ये शक्स R.S.S. से जुड़ा ये शक्स वो R.S.S. जिसने 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में अंग्रेजों का साथ दिया था और ये देश में पटवारे के इतिहास को दौराने की बात कर रहा है इन्हें शर्माती है इस तरह से हिंसा भड़काना और मैं जानना चाहता हूँ अगर ये हिंसा पहलेगी तो क्या इसका असर सिर्फ मुसल्मानों पर पढ़ेगा क्या इसका असर मेरे जैसे हिंदू पर नहीं पढ़ेगा आपके और मेरे परिवार पर नहीं पढ़ेगा आपके और मेरे बुजर्ग मापाप मेरे बच्चों पर नी पड़ेगा इसको हक इसने दिया है इस तरह से हिंसा पहलाने का अब यह दूसरी तस्मीर देखिए यह बैजन पांडा बीजेपी का नेता है क्या बोल रहा है यानि कि जो लोग पश्च्रमंगाल में या जामिया में हिंसा कर रहे है यह बहुत जरूरी है उसके चलते NRC लाया जाए और Citizenship Amendment Act लाया जाए इस कम अकल बीजेपी नेता को यह नहीं पता कि अगर लॉइन ओर्डर का प्रॉब्लम होता है तो आप इस तरह के Acts नहीं लाते आप कानूनी तोर पर अंकुष लगाते हैं पुलीस मुस्तैदी लाए गरह मंत्री जवाब देह बने अगर हिंसा होती है तो कानून अपना काम करे जी हाँ उसके लिए तुम Citizenship Amendment Act ये NRC का सहरा मत लो दोस्तों आज मैं कुछ चीज़ें आपसे कहना चाहता हूँ मुद्दा नमबर एक अफवाहों से बचें क्योंकि अगर याफवाह होंगी तो वो लगातार हितों को खराब करती है जो मुद्दे होते हैं उनसे जुड़े हितों को वो नुकसान पहुचाती है मुद्दा नमबर दो कोई आपको भड़काने ना पाए क्योंकि एक नाराज मुसल्मान एक भड़का हुआ प्रदरशनकारी ये तमाम चीज़ एक खास किसम की पॉलिटिकल पार्टी के राजनीतिक हितों को साधती है मैं जानता हूँ आपके लोगों के जहन में एक गुसा भी है वो गुसा क्या है? क्या है वो गुसा? वो गुसा ये कि हमारे साथ अत्याचार हो रहा है मगर अगर आपको उनके बिचाय हुए राजनीतिक जाल में फसना है तो आप फस ये स्वागत है आपका अंत में सरकार अपने अक्शन्स पर पारदर शिता ट्रांस्पेरिंसी लाए क्योंकि जब तक ट्रांस्पेरिंसी नहीं होगी बात बच से बत्तर होती जाएगी और जैसा कि हम देश के अब कई हिस्सों में देखते नजारा रहे है और जाते जाते गुमनाम कवी कि ये शब्द जी हाँ बात तो हो रही थी फाइव ट्रिलियन एकॉनमी की मगर खस्ताहाल एकॉनमी पर आप किसका ध्यान नहीं है सब इनी चीजों पर हमें भटकाया जा रहा है वो कवी क्या कहरा आप भी ध्यान से सुनिए जील में पानी बरसता है हमारे देश में खेत पानी को तरसता है हमारे देश में जिन्दगी का हाल खसता है हमारे देश में दूद महंगा खुन ससता है हमारे देश में राजनेता पागलों और अफसरों को छोड़कर आप बोलो कौन हसता है हमारे देश में न्यूस चक्र में बस इतना ही मेरी आप सबसे अपील किस कारकरम को जह साधर लोगों तक पहुंचाएं और न्यूस क्लिक चानल को सबस्क्राइब करें अब हिसार शर्मा को दीजे जाज़त नमस्कार